इनमें से कौन सी रबी फसल है? तो इनमें जो रबी की जो फसल है वो चना है। रबी की जो फसलें होती हैं वो शीत ऋतु में बोई जाती हैं और शीत ऋतु के अंत में काट ली जाती हैं। तो इसमें चना है, सरसों है, गेहूं है, ये मटर, ये सभी क्या है, रबी ऋतु की फसल हैं। जो इसने दिया गया है चावल और मोटे अनाज और कपास, ये खरीफ ऋतु की फसल हैं। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सभी बच्चों को नमस्कार। बच्चों, हमारी दसवीं कक्षा की सामाजिक विज्ञान की geography का जो पोर्शन चला हुआ है उसका आज हम चौथा लेसन agriculture है, कृषि, इसके हम छोटे प्रश्न करवाएंगे।
है करेंगे।
अच्छी प्रकार से इस वीडियो को देखना और इसको शेयर करना। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में बोई जाती हो, तो उसको रोपण कृषि कहते हैं।
पहला।
तो उसको क्या कहते हैं बच्चों? रोपण कृषि। जैसे चाय की जो कृषि है वो रोपण कृषि है, वो बहुत बड़े क्षेत्र में बड़े बड़े बागों में बोई जाती है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी एक फलीदार फसल है? तो फलीदार फसल दालें जो होती हैं वो फलीदार फसल हैं, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, रेशम के उत्पादन के लिए रेशम के कीड़ों को पालना क्या कहलाता है? तो रेशम के जो कीड़े हैं उनको पालना रेशम उत्पादन कहलाता है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। रेशम के जो कीड़े होते हैं वो सहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। तो भारत में सबसे अधिक रेशम जो है वो कर्नाटक में पैदा होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में खेती करने की विधियां निम्नलिखित में से किस तत्व से प्रभावित होती हैं? तो भारत में जो खेती करने की जो विधियां हैं वो सभी तत्वों से प्रभावित होती हैं। भौतिक पर्यावरण से भी प्रभावित होती हैं, सामाजिक और सांस्कृतिक रीति रिवाज भी प्रभावित करते हैं भारतीय कृषि को, और प्रौद्योगिकी तकनीकी भी प्रभावित करती है। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, गहन कृषि की विशेषता है। जो गहन कृषि होती है उसकी क्या विशेषता है? देखिए, भूमि पर जनसंख्या का अधिक दबाव होता है जहां गहन कृषि की जाती है। रासायनिक निवेश भी होता है, उसमें उर्वरक भी डाले जाते हैं, सिंचाई का भी प्रयोग खूब किया जाता है गहन कृषि में। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी। गहन कृषि की उपयुक्त सभी विशेषताएं रखती है, अधिक रसायन भी प्रयोग होते हैं, सिंचाई का भी प्रयोग किया जाता है और वहाँ जनसंख्या भी काफ़ी निवास करती है, उस क्षेत्र में गहन कृषि की जाती है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में कौन से क्षेत्र में गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है? तो भारत में जो गंगा सतलुज का मैदान है, उत्तरी विशाल मैदान बोलते हैं जिसको, उसमें सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन होता है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, जिसमें हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश का एरिया लगता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, खीरा व तरबूज की कृषि उदाहरण है। जो खीरा और तरबूज की जो कृषि है वो किस ऋतु की उदाहरण है? तो वह जायद ऋतु की उदाहरण है। जायद ऋतु में खीरा, ककड़ी, तरबूज ये बोए जाते हैं। तो इसका सही उत्तर आएगा जायद, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? इनमें से एक ऐसी फसल है जो खरीफ की नहीं है, तो वो कौन सी है? वो सरसों है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, सरसों जो है वो खरीफ की फसल नहीं है। मक्का, ज्वार, बाजरा और अरहर सभी खरीफ की फसलें हैं, जबकि सरसों जो है वो रबी की फसल है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। आपने ध्यान रखना है, यदि प्रश्न नहीं में पूछा तो आपने उसको अच्छी प्रकार से समझ करके उसका उत्तर देना है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित फसलों में से ऐसी फसल पहचाने जो तैयार होने में लगभग एक वर्ष का समय लेती है, तो वो गन्ना है। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, गन्ना जो है वो लगभग एक वर्ष में तैयार होता है, तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, गन्ना। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सबसे अधिक बाजरा उगाया जाता है? तो भारत में सबसे अधिक जो बाजरा है वो राजस्थान में उगाया जाता है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, राजस्थान में बाजरा सबसे अधिक उगाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से व्यावसायिक फसल कौन सी है? तो व्यावसायिक जो फसल है इन ऑप्शनों में चाय है, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। चाय जो है ये एक व्यावसायिक फसल है, जबकि चावल, गेहूँ ये खाद्य फसल हैं, तो चाय इसका उत्तर आएगा, चाय एक व्यावसायिक फसल है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रोपण कृषि का उदाहरण है। रोपण कृषि कौन सी है इनमें? चाय जो है वो रोपण कृषि है, यानी कि रोपण कृषि वो होती है जिसमें पहले प्योद तैयार की जाती है और उसको दूसरे स्थान पर रोपा जाता है, तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, चाय जो है वो एक रोपण कृषि का उदाहरण है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खरीफ की फसल कौन सी है? खरीफ की फसल कौन सी है? तो कपास जो है वो खरीफ की फसल है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, भारत का विश्व में मूंगफली उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो मूंगफली के उत्पादन में भारत का पहला स्थान है। एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, जो गुजरात है वो मूंगफली के उत्पादन में पहले स्थान पर है, तो भारत जो विश्व में मूंगफली के उत्पादन में पहला स्थान रखता है, तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, पहला स्थान। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, फलों व सब्जियों की कृषि को क्या कहा जाता है? तो फलों और सब्जी की जो कृषि है उसको बागवानी कृषि कहते हैं, उसको क्या कहते हैं? बागवानी कृषि। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, झूम या कर्तन दहन प्रणाली कृषि भारत के किस राज्य में होती है? भारत के कौन से राज्य हैं? तो भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में झूम कृषि की जाती है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। झूम या कर्तन दहन कृषि क्या होती है मैं बता देता हूँ आपको, यानी कि पहले झाड़ियों को काटा जाता है, फिर जलाया जाता है और जो राख होती है उपजाऊ शक्ति का काम करती है, फिर वहाँ कृषि की जाती है। एक दो वर्ष के बाद उस स्थान को छोड़ करके फिर आगे यही कार्य किया जाता है। तो ये जो कृषि है भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में की जाती है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, कर्तन दहन प्रणाली कृषि को मैक्सिको में और अमेरिका में किस नाम से जाना जाता है? तो कर्तन दहन जो झूम कृषि है, जो कर्तन दहन प्रणाली है कृषि की, उसको मैक्सिको और मध्य अमेरिका में मिल्पा के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, मिल्पा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सी ऋतु मुख्यतः तरबूज और खरबूज की खेती के लिए जानी जाती है, उत्तम है? तो तरबूज और खरबूज की जो खेती की जाती है वो कौन सी है? वो जायद है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। जायद ऋतु जो है वो तरबूज और खरबूज के लिए उत्तम मानी गई है, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये हमारा एग्रीकल्चर का लेसन था। अब हम पांचवा लेसन करेंगे। अगला लेसन हमारा देखिए, पांचवा लेसन है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अपक्षित पदार्थ के अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है? तो वो है बॉक्साइट। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। बॉक्साइट का जो निर्माण होता है चट्टानों में जो खनिज है अपक्षित पदार्थों के अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ बन जाता है, तो ये बॉक्साइट इसका उत्तर आएगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, झारखंड में स्थित कोडरमा निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए जानी जाती है? तो कोडरमा की जो खान है झारखंड में वो अभ्रक के लिए प्रसिद्ध है, तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, अभ्रक। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, भिवानी बोर्ड ने 2023 में भी दिया है, इसको याद कर लेना बच्चों, नोट कर लेना इस प्रश्न को। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित चट्टानों में से किस चट्टानों में स्तरों के खनिजों का निक्षेपण का संचलन होता है? तो वो कौन सी चट्टानें हैं? वो तलछटी चट्टानें हैं। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, तलछटी चट्टानों में स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचलन होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, मोनोजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? मोनोजाइट रेत ये केरल में पाया जाता है। पहली बात तो ये नोट कर लेना कि मोनोजाइट जो रेत है वो केरल में पाया जाता है, केरल के तट के ऊपर है। और इसमें कौन सा खनिज पाया जाता है? इसमें थोरियम पाया जाता है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, इसमें थोरियम पाया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, खनिज की विशेषता है। खनिज की क्या विशेषता है? तो खनिज की ये सभी विशेषताएं हैं। खनिज एक निश्चित आंतरिक संरचना से बनता है, एक चमक होती है खनिज में, और खनिज का एक मूल्य होता है, एक रेट होता है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी लोह धातु है? लोह धातु हमने बतानी है, तो लोह धातु इसमें कौन सी है? निकिल जो है वो लोह धातु है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। तांबा, जस्ता, ये बॉक्साइट ये धातु तो हैं लेकिन लोह धातु में नहीं आती, निकिल जो है वो लोह धातु में आती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज है? तो अधात्विक खनिज इसमें अभ्रक है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। तांबा, सीसा, जस्ता ये धात्विक खनिज हैं, जबकि अभ्रक जो है वो अधात्विक खनिज है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा खनिज है? यानी कि वो खनिज जो हमें ऊर्जा देते हैं वो ऊर्जा खनिज कहलाते हैं। कोयला भी ऊर्जा खनिज है, प्राकृतिक गैस भी और पेट्रोलियम भी। तो उपयुक्त सभी जो हैं ये ऊर्जा खनिज में आते हैं। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, उद्योगों में सबसे अधिक किस प्रकार के लोहे का उपयोग किया जाता है? जो उद्योग हैं भारत में उसमें सबसे अधिक जो लो, लोहा यूज किया जाता है वो कौन सा किया जाता है? वो हेमेटाइट लोहा यूज किया जाता है, हेमेटाइट। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, हेमेटाइट। मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, इसमें जो मैग्नेटाइट होता है लोहा वो ऊंच कोटि का होता है और हेमेटाइट दूसरे नंबर पर आता है ऊंच कोटि में। तो सबसे ज़्यादा जो यूज किया जाता है उद्योगों में वो हेमेटाइट ही यूज किया जाता है। तो इसको नोट कर लेना बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल है सही है, हेमेटाइट लोहा सबसे ज़्यादा लोहा यूज किया जाता है उद्योगों में। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में लोहा अयस्क उत्पादन करने वाला राज्य है। तो भारत में जो लोहा उत्पादन करने वाले जो राज्य हैं ये उपयुक्त सभी हैं। उड़ीसा भी लोहा उत्पादन करता है, कर्नाटक भी और झारखंड भी। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, उपयुक्त सभी जो राज्य हैं वो लोहा का उत्पादन करते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में मैग्नीज उत्पादन में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो मैग्नीज के भंडार हैं उड़ीसा में, सबसे अधिक मैग्नीज के भंडार उड़ीसा में हैं। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से ऊर्जा का परंपरागत स्रोत कौन सा है?
अगला प्रश्न
तो ऊर्जा का जो परंपरागत स्रोत है वो पेट्रोलियम है। पेट्रोलियम जो है ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है, जबकि ये बाकी ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। परमाणु ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा और सौर ऊर्जा ये कैसे हैं? गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। और पेट्रोलियम है ये परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। कोयला और पेट्रोलियम दोनों ही परंपरागत में आते हैं, जबकि परमाणु ऊर्जा, भूतापीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, वायु ऊर्जा ये सभी गैर परंपरागत में आते हैं। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा सर्वोत्तम गुण वाला कठोर कोयला होता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको नोट कर लो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो बच्चों। प्रश्न है, इनमें से कौन सा सर्वोत्तम गुण वाला कठोर कोयला होता है? तो एंथ्रेसाइट कोयला ऊंच कोटि का कोयला होता है, सर्वोत्तम गुण वाला होता है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, कौन सी खदानें देश का लगभग बावन प्रतिशत तांबा उत्पादन करती हैं? तो भारत की जो तांबा उत्पादन करने वाली जो बावन परसेंट तांबा उत्पादन होता है वो बालाघाट की खानों से होता है। और दूसरे नंबर की खान कौन सी है? खेतड़ी की। खेतड़ी और बालाघाट दोनों मिलकर के देश का सौ प्रतिशत क्या करती हैं? तांबा उत्पादन करती हैं। तो इसका सही उत्तर आएगा बालाघाट, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी द्रवित ईंधन के स्थान पर प्रयोग की जाती है? तो द्रवित जो लिक्विड ईंधन के रूप में प्रयोग की जाती है वो है LPG, liquid petroleum gas. A option इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में पवन ऊर्जा फार्म की विशालतम पेटी किस राज्य में है? तो पवन ऊर्जा की जो विशालतम जो पेटी है भारत में वो कहाँ है? वो तमिलनाडु में है। कहाँ है? तमिलनाडु। इसका सही उत्तर आएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में बहुत बड़ी पेटी है पवन ऊर्जा की। वहाँ पर कारण क्या है कि वहाँ समुद्र लगता है, समुद्र से बेरोक टोक के वहाँ पवनें आती हैं और वो हमारी जो पवन चक्कियाँ हैं उनके लिए अच्छी रहती है वो पवन। तो इस प्रकार तमिलनाडु इसका सही उत्तर आएगा। अगला प्रश्न है, भारत में भूतापीय ऊर्जा के दोहन के लिए प्रायोगिक परियोजना कहाँ स्थापित है? यानी कि भूतापीय ऊर्जा भारत में कहाँ से प्राप्त होती है? तो वह पुंगा की घाटी लद्दाख में है। ये लद्दाख में पुंगा की घाटी से भूतापीय ऊर्जा बनाई जाती है। तो ये हमारा लेसन था। अब हम अगला लेसन करेंगे। हमारा छठा लेसन है विनिर्माण उद्योग। इसके प्रश्न देखते हैं। इसका पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है एल्युमिनियम परिगलन उद्योग। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। एल्युमिनियम जो है वो बॉक्साइट से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग दूरभाष, कंप्यूटर आदि संयंत्र निर्माण में काम करता है? तो वह है इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग आता है। कौन सा आता है बच्चों? इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है चीनी उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? चीनी के उत्पादन में भारत का दूसरा स्थान है। और पहला स्थान मैं बता देता हूँ ब्राजील का पहला स्थान है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। भारत का चीनी के उत्पादन में दूसरा स्थान है। और उपभोक्ता के रूप में भारत विश्व में पहले स्थान पर है, यानी कि यहाँ चीनी को खाने पीने वाले ज़्यादा हैं। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। दूसरे स्थान पर है भारत चीनी के उत्पादन में, किसके बाद? ब्राजील के बाद। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है संयुक्त क्षेत्र के उद्योग का उदाहरण है। संयुक्त क्षेत्र का मतलब जिसमें सरकार और निजी दोनों मिक्स होते हैं, जिसमें प्राइवेट जो व्यक्ति होता है वो भी शामिल होता है, सरकार का भी हिस्सा होता है, तो उसको संयुक्त क्षेत्र के उद्योग कहते हैं। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। O I L oil India limited जो है वो संयुक्त क्षेत्र का उदाहरण है। देखिए बी एच और समझा देता हूँ आपको। देखिए B H E L BHEL government का है, भारत हैवी इलेक्ट्रिक लिमिटेड है, SAIL steel authority of India limited ये भी सरकारी है, और TISCO Tata iron steel company ये प्राइवेट है, निजी है। तो ये टिस्को वाला निजी है और ए और बी ऑप्शन वाले हैं ये क्या है, सरकारी हैं। और सी ऑप्शन वाला जो ऑयल इंडिया लिमिटेड है ये संयुक्त क्षेत्र का उद्योग है, जिसमें सरकार प्लस व्यक्ति जो होते हैं शामिल होते हैं, दोनों का संयुक्त निवेश होता है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है भारत का सूती वस्त्र उद्योग कितने लोगों को रोजगार देता है? तो भारत का जो सूती वस्त्र उद्योग है वो लगभग 350 लाख लोगों को रोजगार देता है। एक चीज़ बता देता हूँ कि दुनिया में सबसे अधिक जो रोजगार देने वाला जो उद्योग है वो सूती वस्त्र उद्योग ही है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है? तो सीमेंट उद्योग के में कच्चे माल के रूप में सबसे अधिक उपयोग वैसे चूना का पत्थर किया जाता है, सिलिका भी की जाती है और एल्यूमिनिया भी किया जाता है। तो उपयुक्त सभी आएगा। तो सीमेंट उद्योग में कच्चे माल के रूप में ये सभी चीज़ें यूज की जाती हैं, उपयुक्त सभी। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है टिस्को की स्थापना कब की गई? टिस्को की टाटा आयरन स्टील कंपनी जो है वो टाटा ने लगाई थी और इसकी स्थापना हुई थी 1907 में। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। टिस्को की स्थापना कब हुई बच्चों? 1907 में। अगला प्रश्न देखिए, सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का उदाहरण है। सहकारी यानी कि जिसमें क्या होता है, एक समिति बना ली जाती है सहकारी, और वो उद्योग को चलाती हैं। तो इसमें कौन सा है? ए और सी दोनों ही सही हैं, यानी कि महाराष्ट्र की चीनी मिलें भी सहकारी उद्योग का उदाहरण है और केरल का नारियल उद्योग भी सहकारी क्षेत्र के उद्योग का उदाहरण है। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए और सी दोनों ही सही हैं। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा शहर भारत की इलेक्ट्रॉनिक्स राजधानी कहलाती है? तो भारत की इलेक्ट्रॉनिक्स राजधानी किसे कहते हैं? बेंगलोर को कहते हैं। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, बेंगलोर को भारत का इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग की राजधानी कहते हैं। ये आपने नोट कर लेना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेंगलोर को भारत का सिलिकॉन घाटी भी कहा जाता है, ये भी आपने नोट कर लेना है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, जल प्रदूषण के लिए जिम्मेदार प्रमुख उद्योग क्या हैं? जो जल प्रदूषण होता है वो सबसे अधिक किससे होता है? जल प्रदूषण सबसे अधिक वस्त्र उद्योग से होता है। क्यों होता है? क्योंकि जो वस्त्र जो होते हैं उसको रंगने का काम है, धुलाई का काम है, सारा पानी में होता है, जिससे वो पानी में बहा दिया जाता है और पानी जल जो हो प्रदूषित हो जाता है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, वस्त्र उद्योग से जल प्रदूषण अधिक होता है। अगला प्रश्न देखिए, ये अगला प्रश्न है, निम्न में से पहला सफल सूती वस्त्र उद्योग अठारह सौ चौवन में कहाँ लगाया गया था? तो भारत में पहला सफल सूती वस्त्र उद्योग अठारह सौ चौवन में मुंबई में लगाया गया था। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। कहाँ लगा था बच्चों? मुंबई में। ये मुंबई महाराष्ट्र की राजधानी है। मुंबई को सूती वस्त्र उद्योग की राजधानी भी कहते हैं, ये भी नोट कर लेना भाई। मुंबई को सूती वस्त्र उद्योग की राजधानी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, भारत में रेशम वस्त्र उद्योग का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो रेशम उद्योग का जो प्रमुख केंद्र है वो मैसूर है। मैसूर कहाँ है? कर्नाटक में है। सबसे अधिक रेशम का जो कीड़े जो होते हैं वो सहतूत के पेड़ों पर वो कर्नाटक में ही मैसूर के आसपास ही पाले जाते हैं। तो इसका सही उत्तर आएगा मैसूर। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, भारत के किस क्षेत्र में सर्वाधिक लोहा इस्पात उद्योग स्थापित हैं? तो भारत में सबसे अधिक लोहा इस्पात जो उद्योग हैं वो छोटा नागपुर के पठार पर हैं। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। क्यों है छोटा नागपुर के पठार पर? क्योंकि वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में कोयला और लोहा अयस्क पाया जाता है और जिस कारण से वहाँ पर ज़्यादा उद्योग स्थापित हैं, लोहा इस्पात उद्योग केंद्र ज़्यादा हैं। तो छोटा नागपुर का पठार बिल्कुल राइट है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ये जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इनमें सबसे बड़ा जो जूट का उत्पादन देश है वो भारत है। कौन है? भारत। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, जूट के उत्पादन में जो भारत का प्रतिद्वंदी देश है वो है बांग्लादेश है। तो यहाँ पर जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अब हम अगला लेसन करेंगे। अगला लेसन है, देखिए अगला हमारा लेसन है सातवां जो लेसन है राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएँ। जो राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था उसकी जीवन रेखाएँ यानी कि परिवहन के साधन, ये हमारा लेसन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है। इसका पहला प्रश्न देखते हैं।
इसका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी और पश्चिमी गलियारे से जुड़े हुए हैं? तो पूर्व में और पश्चिम में, पूर्व में सिलचर है और पश्चिम में पोरबंदर है, तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। पूर्व में कौन है? सिलचर और पश्चिम में पोरबंदर है। सिलचर असम में है और पोरबंदर गुजरात में है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। पूर्व पश्चिम गलियारे जुड़े हुए हैं सिलचर और पोरबंदर से। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से परिवहन का कौन सा साधन वहनात्मक हानियों को देरी से घटाता है? यानी कि वो कौन सा साधन है परिवहन का जो वहनातरण यानी कि जो लिक्विड जो चीज़ होती है उसकी हानियों को तथा देरी से घटाता है, यानी कि वो हानियाँ कम करता है और अच्छी प्रकार से उसमें उन उसका परिवहन किया जा सकता है लिक्विड चीज़ों का, तरल पदार्थों का, तो वो है पाइपलाइन परिवहन। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन से नहीं जुड़ा हुआ है? नहीं पूछा आपने, तो इसमें कौन सा है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है वो H B J Hazira Vijaypur Jagdishpur pipeline से जुड़ा हुआ नहीं है। देखिए हजीरा गुजरात में है और विजयपुर जो है वो मध्य प्रदेश में है और जगदीशपुर उत्तर प्रदेश में है। ये तीनों ही स्टेट जुड़े हुए हैं एच बी जे पाइपलाइन से, जबकि महाराष्ट्र जुड़ा हुआ नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा परिवहन साधन भारत में प्रमुख साधन है? भारत का जो प्रमुख परिवहन का जो साधन है वो कौन सा है? वो रेल परिवहन है। भारत में रेल परिवहन का जाल बिछा हुआ है और रेल परिवहन सस्ता भी पड़ता है सड़क परिवहन की अपेक्षा, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। रेल परिवहन भारत में क्या है? प्रमुख परिवहन का साधन है। अगला प्रश्न देखिए, परिवहन का सबसे तीव्रतम माध्यम कौन सा है? सबसे तेज गति से चलने वाला परिवहन का साधन है कौन सा है? वायु परिवहन। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। आसान प्रश्न है, ये आ सकता है, ध्यान रखना इसको। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से किन राजमार्गों का निर्माण और रखरखाव राज्य के सार्वजनिक निर्माण विभाग द्वारा होता है? यानी कि स्टेट का जो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट है वो उसका निर्माण करता है, तो वो कौन से हैं? वो राज्य राजमार्ग होते हैं। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। राज्य राजमार्गों का निर्माण कौन करता है? राज्य सरकार करती है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि भारतीय रेल मार्गों को अनेक गेज खाली स्थान खाली स्थान और खाली स्थान तय करती हैं। तो भारत में जो रेल मार्गों के जो गेज हैं, जो वो हैं रेल मार्गों की पटड़ियों के बीच का जो डिफरेंस है वो तीन प्रकार से है। बड़ी लाइन, पहले तो बड़ी लाइन आएगा, फिर मीटर लाइन और छोटी लाइन, तीन प्रकार की गेज हैं भारतीय रेल मार्ग के पास। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। बड़ी लाइन, मीटर लाइन और छोटी लाइन तय करती हैं भारतीय रेल मार्गों के गेज। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्गों में लाइनों की संख्या कितनी होती है? स्वर्णिम चतुर्भुज जो महामार्ग होते हैं उसमें लाइनों की संख्या छः होती है, तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। कितनी संख्याएं होती हैं? छः संख्याएं होती हैं लाइनों की। ये सुपर एक्सप्रेस मार्ग होते हैं। अगला प्रश्न देखिए, राज्यों की राजधानी को जिला के मुख्यालय से जोड़ने वाली सड़कों को क्या कहते हैं? राज्य की राजधानी और जिला की मुख्यालय को जोड़ने वाली सड़कों को राज्य राजमार्ग कहते हैं। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। राज्य राजमार्ग जो होते हैं राज्य की राजधानी और जिला मुख्यालय को जोड़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सीमा सड़क संगठन का निर्माण कब हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, नोट कर लो रही। सीमा सड़क संगठन का निर्माण कब हुआ था? सीमा सड़क संगठन का निर्माण 1960 में हुआ था। कब हुआ था बच्चों? 1960 में। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, गुजरात में सलाय से वीरगांव मथुरा दिल्ली आने वाली पाइपलाइन का उत्तर में अंतिम छोर कहाँ है? तो उत्तर में अंतिम छोर है जालंधर। जालंधर ये कहाँ? पंजाब में है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, इलाहाबाद हल्दिया गंगा जल मार्ग की लंबाई कितनी है? तो इलाहाबाद हल्दिया जो गंगा जल मार्ग है, ये जल मार्ग नंबर वन है भाई, ये भी नोट कर लेना, इसकी लंबाई 1620 किलोमीटर है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, एक अंतःस्थलीय नदीय पतन जो है, एक अंतःस्थलीय नदीय पतन कौन सा है? तो कोलकाता है। कोलकाता जो है वो नदीय पतन है, वो नदी के, हुगली नदी के किनारे पर है ये कोलकाता, ये पश्चिमी बंगाल में है ये नदीय पतन। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। कब हुआ बच्चों? उन्नीस सौ तिरपन में। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, grand trunk road GT road कहा जाता है, जो ग्रांड ट्रंक रोड है वो उसको GT road number, national highway number एक कहते हैं। जीटी रोड को क्या कहते हैं? एन एच वन, जो कहाँ से कहाँ? दिल्ली से अमृतसर को जाता है ये एन एच वन। पहले यह कोलकाता से पेशावर तक जाता था, तो ग्रांड ट्रंक रोड जो है वो एन एच वन को कहते हैं। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। सत्रह का क्वेश्चन देखिए, भारतीय रेलवे ने विभिन्न संस्कृति के लोगों को एक साथ लाकर भारत में स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया है, खड़ा कर दिया है। स्वतंत्रता के लिए भारत का परिवहन का योगदान रहा है। तो इस ये बात किसने कही? तो ये महात्मा गांधी ने कही। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है कि भारतीय रेल ने विभिन्न संस्कृति के लोगों को एक साथ ला करके हमारे देश के स्वतंत्रता संग्राम में योगदान दिया है, ये बात महात्मा गांधी ने कही थी। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय कार्यक्रम और रंगीन टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई? जो रंगीन टेलीविज़न है उसकी शुरुआत कब हुई थी भारत में? तो उसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे में। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्गों का निर्माण रखरखाव कौन करता है? तो इनका रखरखाव और निर्माण का कार्य राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण N H A I, national highway authority of India करती है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, जवाहरलाल नेहरू पतन का निर्माण किस पतन के भार को कम करने के लिए किया गया है? तो मुंबई के पतन के भार को कम करने के लिए किया गया है। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, किस पतन का पोताश्रय सबसे गहरा है? तो पारादीप जो पतन है, इन ऑप्शनों में सबसे गहरा जो पोताश्रय है वो पारादीप का है, ये उड़ीसा राज्य में है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, पारादीप पतन का पोताश्रय सबसे गहरा है। तो ये हमारी जो geography का जो पोर्शन था सामाजिक विज्ञान में दसवीं कक्षा का, वो पूरा हो चुका है। और आपने ये वीडियो देखी, इसके लिए आपका धन्यवाद। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दो और अपने साथियों को, रिश्तेदारों को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।